नमस्कार, मैं खुशी आपका स्वागत करती हूँ छत्तीसगढ़ के लोकप्रिय news channel K S N twenty four news पल पल की खबर में। आइए नजर डालते हैं आज की खास खबर पर।
छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल का गुरुवार को दिन भर दुर्ग जिले में कार्यक्रम रहा। छत्तीसगढ़ में तीन नगर निगम और नगर पालिका परिषद में साल के अंत में चुनाव होने हैं। आचार संहिता लगने के पहले सीएम इन इलाकों में करोड़ों की सौगात देने पहुंच रहे हैं। इस दौरान उन्होंने गुरुवार को चरोदा, भिलाई और जामुल और रिसाली निगम क्षेत्र में करोड़ों रुपए के विकास कार्यों की सौगात दी। छत्तीसगढ़ में तीन नगर निगम और एक नगर पालिका परिषद में जल्द ही चुनाव हो सकते हैं। चुनाव की तारीखों का अभी ऐलान नहीं किया गया है, लेकिन कहा जा रहा है कि जल्द ही आचार संहिता लग सकती है। राज्य के सीएम भूपेश बघेल भी चुनाव की तैयारियों में जुट गए हैं। आपको बता दें कि इस साल के अंत में दुर्ग जिले की तीन नगर निगम भिलाई, रिसाली, चरोदा नगर निगम और जामुल नगर पालिका परिषद में चुनाव होने हैं। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के भिलाई आगमन के साथ ही कई स्थानों पर उनका काफी गर्मजोशी से स्वागत किया गया। प्रदेश के मुख्यमंत्री को अपने बीच पाकर कांग्रेस पार्टी से जुड़े लोगों में उत्साह की लहर दौड़ गई। अपने प्रोटोकॉल के तहत मुख्यमंत्री जामुल पहुंचे और नगर पालिका परिषद में करीब सात करोड़ के विकास कार्यों का भूमि पूजन किया। भिलाई तीन चरोदा में बढ़ती महंगाई को जनजागरण रैली निकाली गई, जिसमें मुख्यमंत्री के साथ प्रदेश के कई मंत्रीगणों ने रैली में शिरकत की। साथ ही भिलाई तीन चरोदा में उनतालीस करोड़ के विभिन्न विकास कार्यों का लोकार्पण और भूमि पूजन किया और सभा को संबोधित भी किया। भिलाई हुडको में परी गार्डन के पास भूमि पूजन किया। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने दुर्गवासियों को लगभग 177 करोड़ रुपए के विकास कार्यों की सौगात दी, जिसके कई तरह के कार्यों का लोकार्पण और भूमि पूजन किया गया। इस दौरान मुख्यमंत्री ने डीएपी को लेकर चिंता जताई। उन्होंने कहा कि डीएपी की पूरे देश में मारामारी है। भविष्य में डीएपी की कमी और बढ़ने की संभावना है। केंद्र सरकार डीएपी की सप्लाई नहीं कर पा रही है।
एबीपी केंद्र सरकार उपलब्ध न करा पा रही है।
सही बात है, डीएपी की मांग बरसात में हमारे यहाँ भी थी। अभी जहाँ चुनाव है यूपी, वहाँ लोग लाइन में खड़े खड़े लोगों की मृत्यु हो गई। एमपी में झगड़े हुए थाने तक वो झगड़ा पहुंचा। तो डीएपी की उपलब्धता मध्य प्रदेश और यूपी में जहां उसकी सरकार है वहां वो नहीं करा पा रही। अग आने वाले समय में डीएपी की स्थिति क्या होगी, भारत सरकार की स्पष्ट करना चाहिए। क्यों डीएपी की कमी हो रही है, कोयले की कमी क्यों हो रही है, इसको भारत सरकार को स्पष्ट करना चाहिए।
सर।
Bureau report, KSN 24 news.